मन्च पर उपस्तेत भारतिय जनता पार्टी के बरिष्ट सैयोगी गाण, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी गाण, संसत के मेरे साथी गाण, विदायक गाण, और देवघर के मेरे प्यारे भावी और बहनों। कल देवघर की दिवाली, पूरा देवघर, दीप मालाएं प्रज्वलिच कर, और पुरा देश देख रहा था, कि जब विकास की गंगा बहती है, तब जन जन के दिल में कितना आनंद होता है, कितना उमंग होता है, वो कल पूरे देश ने आपने दीपक ज़ला करके, पूरे देश को संदेश दिया है। और आज मैं नए नए एरपोर्ट देवघर से निकला, और बाबा के चरणों में जाने से पहले रास्ते में, जिस उमंग और उत्सा से आप सब आशिरवाद देने के लिए आये थे। पूरा जारखन, पूरा देवघर, पूरा मेरा सांथाल परंगना, आपने जो प्यार दिया है, जो आशिरवाद दिये हैं, मेरे जीवन के एक बहुत बड़ी पूझी है, एक तरफ, एक तरफ बाबा का असिरवाद, और दूसरी तरफ, इश्वर रुप जनता जनारदन का असिरवाद, दोजों असिरवाद, कितना बड़ा शक्ति देते हैं, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता, भाईयों बेनों स्रावणी मेले की तयारी और अब बाबा धाम में पहले से अनेग रंग रूप से मनेगी पूरा अमारा महिना उमंग और उत्सा से बितने वाला है मुझे भी कुछ पहले समय पहले बाबा धाम कुछ बाबा के चरणों में जाके दर्शन पुजन अर्चन करने का सौभागी मिला उससे पहले जारखन के विकास के लिए हजारों करोड रुपियों के योजनाओं को भी बाबा के चरणों में और जनता जनारदन के चरणों में अर्पिच किया आप जनता जनारदन और विशेश रुप से बाबा धाम में जिस प्रकार सुभीधाओं का विस्तार हुआ है उससे मेरे कावडिया और त्रधालों उनको तो अनेक प्रकार की सुभीधा होने वाली है जिस नए एरपोर्ड का सिलान्यास करने में मुझे यहां देवखर आने का सोभागी मिला था आज उसका लोकारपन करने का आउसर मिला है आपको याद होगा पहले योजना की गोशनाएं होती थी फिर एक दो सरकार जाने के बाद आकर कोई पत्थर लगा के जाता था और पत्थर लटकता रहता था दो चार सरकारे चलने के बाद कोई और आता था फिर वो इट लगाना शुरू करता था और पता में कितनी सरकारे जाने के बाद एक योजना सामने दिखती थी आज हम उस राकारिय संस्कृति को लाए हैं उस राजनीतिक संस्कृति को लाए हैं उस गवर्नेंस के मोडेल को लाए हैं कि जिसका सिलान्याद हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम करते हैं हम जन्ता के हक के पाई पाई की कीमत समझते हैं जनता के पसीने से आये हुए पैसों का मुल्य समझते हैं और इसलिए जनता जनार्दन का एक पैसा भी बरबाद न हो जाए पैसों का समय पर उप्योग हो और पैसों का जो उप्योग हो वो जनता जनार्दन के लिए काम आये इस संकल्प को लेकर के हम चलते हैं साथियों आपने अपना स्थे देकर मुझे जिस तरह अपना रणी बना लिया है उसको मैं तेज विकास करके सबका विकास करके चुटाने का इमांदारी से प्रयास करता रहा हूँ करता रहूँगा आज सोला हजार करोड रुपिये से जादा किये योजना है इसी दिशा में एक महत्वपुण कदम है भावियर बेनो भारत आस्था अध्यात्मा और तिर्तस्थलों की धर्ती है तिर्ती आत्राओं ने हमें बहतर समाज और बहतर राश के रुप में गड़ा है हमें देवघर को ही देखे तो यहां शीव भी है और शक्ती भी है जोतरलिंग और शक्तिपीट यहां दोनों मुझूद है हर साल लाखों असरत धालो दूर दूर से यहां गंगा जले कर आते हैं देश के अलग-अलग कोने से आते हैं बड़ी भक्ति भाव से आते हैं लोगों को एक दूसरे की भाशा बोली बले समझ आए या ना आए लेकिन हमारी आस्था हमारी सांस्कृतिक विरासत यह सांजी अमानत है भारत की इनी धरोहरों को सुरक्षित करने इन तक पहुंदने का मार्ग आसान बनाने के लिए आज अभूत पुर्वन निवेश किया जा रहा है बाबा बैदनात दाम हो काशी विश्वनात दाम हो केदारनात दाम हो अयोध्या दाम हो रामा एंड सरकीट हो भगवान बुद्ध से जुड़े पवित्र स्थान हो देश में आस्था अध्यात्मा और अइतिहासिक मात्व से जुड़े हर स्थान में आदुनिक सुमिदाएं तयार की जा रही है